जय हिंद दोस्तों, BSF ने 1526 पदों पर बहुत ही शानदार वैकेंसी निकाली है। मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इन्होंने जो वैकेंसी निकाली है असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के पदों पर पंद्रह छब्बीस पदों पर भर्ती निकाली है। मैं आपको इस वीडियो में पूरी कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं कि आप किस तरह से फॉर्म को फिल कर सकते हैं, स्टार्टिंग से लेकर के पेमेंट कटाने तक का पूरा प्रोसेस मैं आपको बताने वाला हूं। आप BSF का फॉर्म घर बैठे अपने मोबाइल से या फिर अपने लैपटॉप से फिल कर सकते हैं। तो चलिए BSF का फॉर्म फिल करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन देख लेते हैं। मैं आपको बता देना चाहता हूं, फॉर्म भरना जो है नौ नौ जून से स्टार्ट हो चुका है और आठ जुलाई और आठ जुलाई तक फॉर्म भरा जाएगा। और आप देख सकते हैं कि BSF में जो सिलेक्शन प्रोसेस होने वाला है, सबसे पहले आपका पीएसटी होगा, उसके बाद फिर पीईटी होगा। पीएसटी का मतलब फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, उसके बाद पीएसटी का मतलब फिजिकल एलिजिबिलिटी टेस्ट, उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद फिर आपका सीबीटी होगा, मतलब कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। आप इसका पे लेवल जो होने वाला है, सब इंस्पेक्टर का जो पे लेवल होगा फाइव पे लेवल होगा, उसका हेड कांस्टेबल का फोर पे लेवल होगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे पोस्ट वाइज वैकेंसी लिखी हुई है, कैटेगरी वाइज वैकेंसी लिखी हुई है। यहाँ BSF में इस कैटेगरी में इतनी इतनी वैकेंसी है, आप इस वैकेंसी को देख लीजिएगा आपके कैटेगरी में कितनी कितनी वैकेंसी है, क्योंकि आपको फॉर्म भरने के दौरान आपसे यहाँ पर आपका चॉइस खोजा जाएगा कि आप फर्स्ट प्रेफरेंस किसे रखना चाहते हैं। यहाँ पर हेड कांस्टेबल का है और ये वाला हो गया आपका सब इंस्पेक्टर का। उसके बाद दोस्तों जैसे और नीचे आते हैं तो हमें यहाँ पर एज लिमिट देखने के लिए मिलता है। आपका एज लिमिट जो होगा एक आठ दो हज़ार चौबीस, मतलब एक आठ दो हज़ार चौबीस तक में आपका अगर अठारह वर्ष पूर जाता है तो आप इस फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल है। और आपका यहाँ पर एज रिलैक्सेशन की बात करें तो एस सी एस टी पाँच साल, ओ बी सी तीन साल और एक्स सर्विसमैन को यहाँ पर तीन साल का छूट दिया जा रहा है। फॉर्म फिल करने के लिए आपको BSF के ऑफिशियल पोर्टल पर आ जाना है। इस पोर्टल का लिंक आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या आप हमारे टेलीग्राम पर ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम पर भी आपको ये लिंक मिल जाएगा। और आपको बता दें, टेलीग्राम पर हमेशा मैं इंपॉर्टेंट नोटिस को अपलोड करते रहता हूं, चाहे वो किसी भी वैकेंसी से हो, किसी भी सरकारी योजनाओं से हो। तो, तो चलिए दोस्तों, आपको फॉर्म फिल करके दिखाते हैं कि आप किस तरह से बिना किसी गलती के फॉर्म को फिल कर सकते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, नीचे आ जाना है। नीचे में आपको देखने के लिए मिलेगा assistant sub inspector, head constable, ministerial. आपको यहाँ पर अप्लाई here पे क्लिक कर देना है। आप मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अगर आपने BSF में कभी भी फॉर्म फिल नहीं किया है तो आपको BSF में रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। ये आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है। पर्सनल इन्फॉर्मेशन से जो है ना, यहाँ पर से आपका आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस स्टार्ट हो रहा है। लेकिन अगर आपने कभी भी BSF का फॉर्म फिल किया है तो आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, आपको अपना रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड देकर के लॉगिन करना पड़ेगा। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि मैं अभी जिस बच्चे का फॉर्म फिल कर रहा हूँ उसका है ना रजिस्ट्रेशन क्लियर हो चुका है। तो अभी मैं जो फॉर्म फिल करूंगा वो डायरेक्ट रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड देकर के करूंगा। उसके बाद मैं पेमेंट तक कटा करके आपको दिखाऊंगा किस तरह से फॉर्म को फिल किया जाता है।
दोस्तों रजिस्ट्रेशन किस तरह से करना है इसके ऊपर भी मैंने एक सेपरेट वीडियो बना दिया है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, वहां से आप देख सकते हैं कि किस तरह से रजिस्ट्रेशन करना है। उसके बाद फिर आप अपना फॉर्म फिल करना स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आपका रजिस्ट्रेशन पहले से किया हुआ है तो दोस्तों आपको यहाँ पर कैंडिडेट लॉगिन पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ कैंडिडेट लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ईमेल आईडी आपको डालना है और यहाँ पर आपको पासवर्ड डालना है। अगर आप पहली बार अगर रजिस्ट्रेशन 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 कर रहे हैं तो आपको रजिस्टर here पर क्लिक करना है और रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। आपके ईमेल पर पासवर्ड चला जाएगा, फिर वही ईमेल आईडी और पासवर्ड दे करके आप यहाँ पर लॉगिन करके फॉर्म फिल करना स्टार्ट कर सकते हैं। तो सिंपली दोस्तों आपको यहाँ पर ईमेल, पासवर्ड और उसके बाद फिर I am not a robot और उसके बाद फिर लॉगिन पर क्लिक करना है। जैसे आप लॉगिन पर क्लिक करते हैं तो आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा और जितना बार दोस्तों आप लॉगिन करने की कोशिश कीजिएगा उतना बार ओटीपी जाएगा। ओटीपी दे करके आप यहाँ पर से लॉगिन करेंगे। उसके बाद I am not a robot पर टिक करना है, फिर आपको सबमिट पर दोस्तों यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक गाइडलाइंस खुल के आएगा। इस गाइडलाइंस को दोस्तों आपको यहाँ पर से क्लोज कर देना है। उसके बाद आप देख सकते हैं कि जिस बच्चे का आपने यहाँ पे प्रोफाइल लॉगिन किया है उसका नाम यहाँ पर आपको welcome यहाँ पर आपको शो करेगा। उसके बाद आपको बता दें कि आप कोई भी फॉर्म अगर फिल करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर अप्लाई न्यू एडवर्टाइजमेंट पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पर इस वाले साइट पर फिर से आ जाते हैं, इस वाले पोर्टल पर आ जाते हैं। आप असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर और हेड कांस्टेबल मिनिस्टीरियल देख, देखते हैं। उसके बाद फिर आप यहाँ पर अप्लाई here पर क्लिक करेंगे। जैसे अप्लाई here पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि सेलेक्ट पोस्ट, आप मतलब कौन सा फॉर्म को फिल करना चाहते हैं, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर या फिर हेड कांस्टेबल मिनिस्टीरियल। तो मैं यहाँ पर हेड कांस्टेबल मिनिस्टीरियल सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद फिर जैसे यहाँ पर आप सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है क्वालिफिकेशन, तो मतलब आप क्वालिफिकेशन में आपको बोला जा रहा है कि आपने टेन प्लस टू किया हुआ है, क्योंकि ये आपको बता दें कि ये जो फॉर्म निकला हुआ है ये टेन प्लस टू के स्टूडेंट इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो अगर आपने टेन प्लस टू किया है तो यहाँ पर यस कीजिए। उसके बाद फिर यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है फिजिकल स्टैंडर्ड, तो यहाँ पर फिजिकल कैटेगरी आपका क्या है, यहाँ पर आपको कैटेगरी चूज़ करना है। यहाँ पर आपसे श्रेणी पूछा जा रहा है गोरखाज, दरोगाज, मराठाज, उसके बाद फिर सिक्किम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश। अगर आप इन सभी इन सभी चीज़ों से बिलोंग करते हैं, इन सभी जगहों से बिलोंग करते हैं तो आपको यहाँ पर इसे सेलेक्ट करना है। फिर यहाँ पर देखने के लिए मिलता है all candidates belongs to schedule tribes, tribes से अगर आप बिलोंग करते हैं तो आपको ये सेलेक्ट करना है, या फिर आपको यहाँ पे अदर कैंडिडेट में सेलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ पर अदर कैंडिडेट सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद फिर जो है आपका हाइट यहाँ पर खोजा जाएगा, जो भी हाइट होगा आप यहाँ पर भर दीजिएगा। उसके बाद जो आपका चेस्ट होगा आपको चेस्ट यहाँ पर भर देना है। फिर यहाँ पे वेट आपका जो होगा वेट यहाँ पर फिल कर देना है। उसके उसके बाद दोस्तों आपसे यहाँ पर अपलोड डॉक्यूमेंट में अपलोड क्वालिफिकेशन डॉक्यूमेंट यहाँ पर खोजा जा रहा है। तो यहाँ पर आपको क्वालिफिकेशन डॉक्यूमेंट में दोस्तों यहाँ पर आपको ट्वेल्थ का डॉक्यूमेंट यहाँ पर आपको डालना है। ट्वेल्थ का जो मार्कशीट है ना, वो मार्कशीट का फोटो खींच करके दोस्तों आपको यहाँ पर अपलोड करना है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपसे फोर्स प्रीफरेंस का ऑप्शन दिया गया है, अब जैसे कि BSF, CISF, CRPF, जैसे एसएसबी, असम राइफल जैसे बहुत सारे पोस्ट हैं। तो आप पहला प्रीफरेंस में किस पोस्ट को रखना चाहते हैं, दूसरा में किसको रखना चाहते हैं, तीसरा में किसको रखना चाहते हैं, चौथा, पाँचवा, छठा, आप इस तरह से यहाँ पर सारा को सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर से देख सकते हैं हेड कांस्टेबल के लिए आप आपके कैटेगरी में किस किस पोस्टों पर ज़्यादा ज़्यादा वैकेंसी है, आप इस अनुसार से वहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर क्या कीजिएगा, अपने अकॉर्डिंग से यहाँ पर आप सेलेक्ट कीजिएगा। जैसे कि मेरा मन है, हम देखिए जिस तरह सेलेक्ट कर रहे हैं, आपका जो आपके बेहतरी बेहतरी के अनुसार होगा आप वो अपने अकॉर्डिंग आप यहाँ आप सेलेक्ट कर सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं, प्रीव्यू पर पहुँच जाते हैं। आप प्रीव्यू में देख सकते हैं कि आपने जितनी भी जानकारी यहाँ पर दी है वो सारी जानकारी यहाँ पर सही सही भरी हुई है या नहीं। अगर कुछ भी जानकारी दोस्तों अगर आपको लग रहा है कि यहाँ पर सही नहीं है तो आपको क्या करना है, बैक करके जाना है, आपको वहाँ पर से सही कर लेना है। और अगर मतलब सारा कुछ अगर आपका सही है तो आपको यहाँ पर क्या करना है, जहाँ पर से आप फॉर्म फिल कर रहे हैं अपने विलेज का नाम या अपने सिटी का नाम यहाँ पर लिख दीजिए। उसके बाद सेंटर प्रीफरेंस चुनने का ऑप्शन दिया जा रहा है, तो आपको यहाँ पर क्या करना है, सेंटर प्रीफरेंस में क्या करना है, यहाँ पर आप जहाँ पे आपका चाहते हैं कि मेरा सेंटर पर एग्जाम के लिए जो आप आपका आपके सहूलियत के हिसाब से जो आपका नियरेस्ट सेंटर होगा वो आपको दोस्तों यहाँ पर चूज़ कर लेना है। सेंटर चूज़ कर लेने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर फ्री डिटेल में देखने के लिए मिलेगा। अगर आप जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो उस कैटेगरी के हिसाब से आपको पैसा खोजा जाएगा। यहाँ पे आपको बता दें एस सी, एस टी और पी एच कैटेगरी में जो आते हैं उनको यहाँ पर जीरो रुपया चार्ज लगने वाला है। और जनरल ओबीसी का जो यहाँ पर चार्ज है वन फोर्टी सेवन, ऐसे ऑफिशियल तो दिखाया गया है एक सौ रुपया, लेकिन यहाँ वन फोर्टी सेवन कटा कट खोज रहा है, तो वन फोर्टी सेवन हम लोग को यहाँ पर कटाना है। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको डिक्लेयर पे क्लिक करना है। उसके बाद अगर कुछ गलत है तो आप बैक करके सही कर सकते हैं, अगर सब कुछ सही है तो आप यहाँ पर पे नो पर क्लिक करेंगे। जैसे ही पे नो पर क्लिक करेंगे यहाँ पर डिक्लेरेशन खुल के आता है। यहाँ पर आपको एग्री एंड पे पर क्लिक करना है। एग्री एंड पे पर क्लिक करने पर कुछ देर आपको वेट करना है। यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन खुल करके आता है, आप देख सकते हैं। उसके बाद आपको मेक पेमेंट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप मेक पेमेंट पर क्लिक करेंगे यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग होगा। प्रोसेसिंग होने के बाद आपको थोड़ा वेट करना है। उसके बाद यहाँ पर आपका देखिए आपको यहाँ पर लिखा रहा है thank you your payment is successful. यहाँ पर आपका पेमेंट जो है दोस्तों सक्सेसफुल हो चुका है। आप यहाँ पर से पेमेंट का रिसीव है ना, यहाँ पर से आप प्रिंट भी कर सकते हैं। आप देख यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका जो फॉर्म है बहुत ही अच्छे से फिल हो चुका है। यहाँ पर से आप प्रिंट पर क्लिक करके यहाँ पर से आप प्रिंट करके अपने फ़ोन में है ना रख सकते हैं हमेशा के लिए। जैसे ही दोस्तों आपका फॉर्म फिल हो जाएगा, आपके डैशबोर्ड में है ना आपके एप्लीकेशन हिस्ट्री में आपका फॉर्म दिखने लगेगा कि आपने कौन सा फॉर्म फिल किया है। आपको भी इसी तरह से BSF और एएसआई का फॉर्म फिल करना है। उम्मीद है दोस्तों आपको BSF हेड कांस्टेबल और एएसआई का फॉर्म किस तरह से फिल करना मैंने बहुत ही अच्छे से आपको समझाया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ दोस्तों आप इस वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। किसी प्रकार का प्रॉब्लम हुआ आपको समझने में तो आप कॉमेंट कीजिए, आपके कॉमेंट का रिप्लाई Sarkari Helping ज़रूर करती है। और आप हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं हमेशा हर वैकेंसी से रिलेटेड वीडियो हमेशा अपने यूट्यूब चैनल पर लाता रहता हूं, चाहे कोई किसी प्रकार का नोटिफिकेशन हो या किसी प्रकार का फॉर्म फिल करने वाली बात हो। धन्यवाद दोस्तों।